सिंसियर बच्चा जो हार्डवर्किंग होता है वो हमेशा जो है ढंग से पढ़कर इसको एक बार में क्रैक करता है। इस मोटिवेशन को वापस ऊपर करना होगा। यह मोटिवेशन कंसिस्टेंट 12-13 घंटे पढ़ने पर आएगा। तो राइट मोटिवेशन और राइट कंसिस्टेंट पढ़ाई के साथ में आप इस लेवल को क्लियर कर जाओगे। अगर आप सही लोगों के साथ में, सही मोटिवेशन के साथ में, सही तरीके से पढ़ाई करोगे और सही चीजों को फॉलो करोगे तो आप सही में एक दिन इस टाइटल के हकदार होगे और आपके नाम के आगे ये टाइटल होगा। हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? I hope मस्त है, शानदार हैं और जबरदस्त हैं। अगर आप सीए के स्टूडेंट हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आज हम बात करने वाले हैं कि आने वाले पांच से छह साल आपकी जिंदगी के कैसे जाने वाले हैं, आपकी इमोशनल जर्नी कैसे रहेगी, आपकी मेंटल जर्नी कैसे रहेगी और क्या आप उसके लिए रेडी हैं या रेडी होना पड़ेगा तो कैसे होना पड़ेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं मान के चल रहा हूं कि भाई आप आज के टाइम पे इस स्टेज पर हैं, मतलब जी हम ca foundation की तैयारी कर रहे हैं, हम पढ़ाई कर रहे हैं ca foundation की और हमें लग रहा है हमारा ca foundation क्रैक हो जाएगा या हो गया है। तो आप इस स्टेज पर हैं, आपने ट्वेल्थ पास करी है और आपने बहुत मेहनत करके यहां से उतार चढ़ाव की जर्नी देखकर ca foundation पे क्रैक करने के लिए अपने आप को रेडी कर लिया है। Now point is, इस जर्नी में आपने कुछ सीखा कि यार ये बारहवीं नहीं है, यहाँ पे स्किल सीखनी पड़ती है, कैलकुलेटर कैसे फास्ट चलाना है, यहाँ पे लॉ को याद करने का अलग तरीका है, यहाँ पर अकाउंटेंसी इकोनॉमिक्स में भी अलग तरीके से आता है एग्जाम में। तो पॉइंट क्या है जी, आगे क्या होने वाला है, अब आपका सिलेबस बढ़ने वाला है। अब चार की जगह आठ सब्जेक्ट पढ़ना होगा, because यहां आएंगे दो group, group one and group two. Yes, मैं बात कर रहा हूं अभी मई 2023 के एग्जाम के बच्चों की। नवंबर में हो सकता है छह एग्जाम होंगे आपके ग्रुप वन प्लस ग्रुप टू के, बट उस पर अभी रुक जाते हैं, मान के चलते हैं आपके आठ एग्जाम है। बट ये आठ एग्जाम थोड़े से लेंदी होंगे, पढ़ाई का बोझ बहुत ज्यादा होगा और प्रेशर होगा, क्योंकि हमने सुना है ca inter के अंदर में बच्चा जो है पहले अटेम्प्ट में बहुत कम पास होता है, उसको दो तीन अटेम्प्ट लग जाते हैं, पासिंग रेशियो यार थोड़ा कम है। बट ये भी सुना होगा सिंसियर बच्चा जो हार्डवर्किंग होता है वो हमेशा जो है ढंग से पढ़कर इसको एक बार में क्रैक करता है। जैसे थे हमारे गुरप्रीत सर, जैसे थे हमारे ऋषभ रोहरा सर, उन्होंने एक बार में क्रैक किया है। मैं बहुत सारे ऐसे सीएस जानता हूं जो इस जर्नी में अटकते हैं और यहां पर ऐसे तो उनकी मोटिवेशन होती है बट उनकी पढ़ाई इतनी होती है, उनको लगता है एक लेवल क्लियर हो गया है, अब ब्रेक लेना चाहिए, अब आराम करना चाहिए।
गलत है। आराम करने से अगर कंफर्ट जोन में आ गए तो दिक्कत आ जाएगी। और यही होता है यहां पर, ये जोन है कंफर्ट जोन का, क्योंकि कुछ क्रैक किया है, बहुत लग रहा है अच्छा हुआ है लाइफ में, नहीं भाई अभी आगे जर्नी बाकी है, ये पहाड़ की जर्नी है। पहाड़ से मोटिवेशन हाई है, जब सिलेबस देखोगे लगेगा यार इतना बर्डन है, थोड़ा नीचे जाओगे, बट इस मोटिवेशन को वापस ऊपर करना होगा। ये मोटिवेशन कंसिस्टेंट 12-13 घंटे पढ़ने पर आएगा, कंसिस्टेंट सही लोगों के साथ रहने पर आएगा। ये मोटिवेशन, ये पढ़ाई की जर्नी एक ही चीज तय करेगी कि भाई हम कंसिस्टेंट कितने हैं अपने हार्ड वर्क में। अगर कंसिस्टेंट होगे, लाइफ ऊपर नीचे भी लेकर जाएगी, तो आप फिर भी इस गोल पर आ जाओगे। यस, ऊपर नीचे जाओगे, आपको लगेगा कि यार हम टेस्ट के अंदर में फोड़ रहे थे, बट कई बार ऐसा भी होगा आप सीधा यहां से नीचे गिर जाओगे। आपको लगेगा यार सब कुछ तो सही चल रहा था, बट प्रेशर हैंडल नहीं हो पाया। जानता हूं ऐसे लोगों को, एक दिन पहले आके अटक जाते हैं एग्जाम में कि यार क्या होगा। एक ही तरीका है, कंसिस्टेंसी बनाओ, अपने को, अपने आप को सही लोगों के साथ रखो जो पूरा का पूरा फोकस इसमें रख रहे हैं। तो राइट मोटिवेशन और राइट कंसिस्टेंट पढ़ाई के साथ में आप इस लेवल को क्लियर कर जाओगे। तो यहां तक का पड़ाव अलग तरीके से चल रहा है, कंफर्ट जोन से बाहर रहना है, कंसिस्टेंट पढ़ाई करनी है, that's it, कोई टेंशन नहीं है। अब इसके बाद की जर्नी पूरी अलग चली जाती है, क्योंकि यहां पे आपको करनी होती है आर्टिकलशिप, जहां पे हम वापस से मोह माया की दुनिया में वापस एंट्री लेते हैं। हम लोगों के बीच में जाते हैं, हम देखते हैं लोग पैसा कमा रहे हैं, थोड़ा बहुत पैसा हमारे पास भी आना शुरू होता है, लगता है थोड़ा सा लग्जरी जी जाए, लगता है अब जो है हम थोड़ा सा, हो सकता है ना कि भाई अपने क्रश से बात कर लें, लगता है कि यार इस टाइम पर हम थोड़ा सा अपना पार्टी वार्टी कर सकते हैं। यही गलती करोगे, जो है ca inter में उसको पता है यही गलती हो रही है। लग रहा था पढ़ाई का टाइम कम है तो छोड़ो यार, हम थोड़े टाइम ब्रेक ले लेते हैं, और ये ब्रेक थोड़ा नहीं कितना लंबा हो जाएगा पता नहीं चलेगा। यहां पे ध्यान रखना भाई, ये जो गैप है ये गैप हमेशा हमेशा के लिए ना हो, और ये गैप ना ही हो अच्छा है। यहां पे याद रखना अगेन परसेवरेंस, ये है हमारा परसेवरेंस का टाइम, परसेवरेंस का टाइम। परसेवरेंस क्या होता है? मांझी, मांझी परसेवरेंस है। आपको काम करते रहना है, करते रहना है, करते रहना है, रिजल्ट आए या ना आए, रिजल्ट आएगा। एक दिन अपने आप पूरी कायनात आपको इस जगह पे पहुंचा देगी।
यस, याद रखो भाई, यहां पे हो सकता है आप 12 घंटे ना पढ़ो, 4-5 घंटे पढ़ो, 5-6 घंटे आपने मेहनत करी आर्टिकलशिप के बाद में, वो 5-6 घंटे कब 12-13 घंटे में वापस बदल जाएंगे और आप इस जर्नी को क्रैक कर लेंगे। याद रखिए इस बात को जो मैं बोल रहा हूं बार बार कि हर जगह की जर्नी अलग अलग है। अगर आप सही लोगों के साथ में, सही मोटिवेशन के साथ में, सही तरीके से पढ़ाई करोगे और सही चीजों को फॉलो करोगे तो आप सही में एक दिन इस टाइटल के हकदार होगे और आपके नाम के आगे ये टाइटल होगा। सो भाई लोगों, याद रखना, और किसी बच्चे को लगता है कि उसने सही में गलतियां ऐसी करी थी, वो हमें कमेंट में बताना। देखना चाहते हैं हम कि यार किन बच्चों को लग रहा था कि वो बहक गए थे और अब वो सही रास्ते पे आ रहे हैं, बताइएगा हमें कमेंट में। सो मिलेंगे और ऐसी वीडियोस के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अलविदा।